आज indianskitchenqueen में बनने वाली है पके हुए केले की recipe, जिसे गुलगुले भी कहते हैं। ये इतनी ज़्यादा टेस्टी है कि एक बार बनाएँगे तो बार बार बनाने का मन करेगा। थोड़ी सी क्रंचीनेस, अंदर से सॉफ्टनेस, जालीदार बन करके तैयार होती है। इन्हें बनाने के लिए हमने दो किलो का यूज़ किया है, जो अक्सर ना बच्चे घर में खाते नहीं हैं। इन्हें छील करके मिक्सर जार में डायरेक्टली इनके टुकड़े करके ऐड कर दीजिए, ठीक है। इस तरीके से टुकड़े कर लेंगे तो आसानी से ग्राइंड हो जाएँगे। अब थोड़ा सा इसमें दूध ऐड कर दीजिए। तो दूध ना एकदम से पूरा ही ऐड नहीं करना है, तो मैंने यहाँ पर 80 एम एल के जितना दूध लिया है, तो पहले मैं 20 एम एल दूध का ऐड करूँगी। यहाँ पर चाहे तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। ढक्कन को कवर करके ग्राइंड कर लेंगे। मैंने दो बार ही मिक्सी को चलाया है, इसमें कुछ टुकड़े बाकी हैं तो बाद में ग्राइंड हो जाएँगे। अब जो बचा हुआ दूध था उसे भी ऐड कर दिया है और एक बाउल हमने आटा लिया था तो इसे भी ऐड कर देंगे। जितनी क्वांटिटी आटे की ली थी उसे आधी क्वांटिटी आप शुगर की लें। आप इन्हें गुड़ में भी बना सकते हैं। अब कवर करने के बाद ग्राइंड कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा। तो पहले ना थोड़ा सा गाढ़ा पेस्ट था, मैंने 60 एम एल के जितना दूध को और भी ऐड किया है, इससे ये बढ़िया पेस्ट बन करके तैयार हो गया है। यहाँ पर मैंने चार छोटे इलायची को पीस करके पाउडर बनाकर ऐड किया है और एक टेबल स्पून के जितना सौंफ को ऐड किया है। मीठी चीज़ों में इलायची पाउडर का ऐड करने से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। दो चम्मच नारियल को ग्रेट करके ऐड किया है, ये टोटली ऑप्शनल है। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। साथ ही गुलगुले फूले फूले बने इसके लिए हम थोड़ा सा यानी कि एक पिंच खाना सोडा ऐड कर देंगे। बढ़िया से मिक्स कर देंगे। कितना बढ़िया स्मूथ पेस्ट बन करके तैयार हुआ है। अब ऑयल को बढ़िया सा गर्म करेंगे और इसमें ना थोड़ा सा बैटर ऐड करके देखेंगे। अभी ऑयल गर्म नहीं हुआ है, गैस की फ्लेम को बढ़ा देंगे। अब बढ़िया सा गर्म होने के बाद गुलगुले ऐड कर देंगे। गैस की फ्लेम को हाई करके ही इन्हें ऐड करना है। अगर लो फ्लेम में आप ऐड करेंगे तो ये चपटे हो जाएँगे। नीचे से थोड़ा सिक चुके हैं, इन्हें पलटना है। इस तरीके से पलटेंगे। अब गैस की फ्लेम हमें मीडियम करना है ताकि ये अंदर से भी बढ़िया से सिक जाएं और इस तरीके से गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी करारे होने के बाद इनको निकाल लेना है। गुलगुले तैयार हैं। recipe पसंद आई है तो लाइक का बटन दबा करके indianskitchenqueen को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।